गरुड़ पुराण के कर्मानुसार जाने किस नरक में जाएंगे। ये दस नरक बेहद खतरनाक माने जाते हैं। हिंदू धर्म के अनेक ग्रंथों में स्वर्ग और नरक के बारे में बताई गई है। गरुड़ पुराण के अनुसार स्वर्ग में देवता निवास करते हैं और अच्छे कर्म करने वालों को भी वहां स्थान मिलती है। वहीं बुरे कर्म करने वालों को नरक में भेज दिया जाता है, जहां आत्मा को उसके कर्म के अनुसार सजा दी जाती है। ऐसे में गरुड़ पुराण के अनुसार दस ऐसे सबसे कठोर सजा के बारे में जानते हैं। महारौरव इस प्रकार के नरक में चारों ओर आग ही आग होता है, जैसे कि किसी भट्टी में होती है। वैसे लोग जो किसी दूसरों के घर, खेत, खलिहान या गोदाम इत्यादि में आग लगा देते हैं, उन्हें यहाँ जलाया जाता है। महावीची नरक का यह स्थान पूरी तरह खून से भरी होती है। साथ ही यहाँ लोहे के बड़े बड़े कांटे लगा रहता है। जो लोग गाय की हत्या करते हैं, उन्हें इस नरक की यातना भुगतने पड़ते हैं। कुंभीपाक इस नरक की जमीन गरम बालू और अंगारों से भरा होता है। वैसे इंसान जो किसी की जमीन हड़पते हैं या फिर ब्राह्मण की हत्या करते हैं, उन्हें इस नरक में स्थान मिलता है। रौरव नरक के इस हिस्से में लोहे के जलते हुए तीर होता है। जो लोग किसी के विरुद्ध झूठी गवाही देते हैं, उन्हें इन तीरों से बींध दिया जाता है। मंजूष यह जलते हुए लोहे जैसी धरती वाली नरक है। यहाँ ऐसे लोगों की आत्मा को सजा दी जाती है जो दूसरों को निरपराध बंदी बनाते हैं या फिर कैद में रखते हैं। अप्रतिष्ठ यह पीब, मूत्र और उल्टी से भरा नरक होता है। यहाँ उन लोगों को यातना मिलती है जो दूसरों को कष्ट देते हैं या फिर सताते हैं। विलेपाक यहाँ लाखों की संख्या में शोले जलते रहते हैं। यहाँ उन ब्राह्मणों को जलाया जाता है जो शराब का सेवन करते हैं। महाप्रभ इस नरक में बड़े बड़े नुकीले तीर होते हैं। जो लोग पति पत्नी में फूट डालते हैं, पति पत्नी के रिश्ते को तुड़वाते हैं, उन्हें यहाँ उन तीरों में पिरोया जाता है। जयंती यहाँ जीवात्मा को लोहे की बड़ी चट्टान के नीचे दबाकर सजा दी जाती है। जो भी लोग पराई स्त्री के साथ संभोग करते हैं, उसे यहाँ लाए जाते हैं। डॉट शालमली यह जलते हुए कांटों से भरा नरक है। वैसी दुष्चरित्र महिला जो कई पुरुषों से संभोग करती है या फिर जो पुरुष दूसरों के धन और स्त्री पर नजर डालते हैं, उन्हें यहाँ पर लाया जाता है।